दोस्तों, अगर आप भी YouTube से अपनी First Payment लेना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी अच्छी होने वाली है। सबसे पहले मैं आपको अपने बारे में थोड़ा सा बता देता हूं कि मेरी पहली पेमेंट कब आई थी और कितनी आई थी। तो आपको बताना चाहूँगा कि सबसे पहला मेरा जो YouTube चैनल था वो इसरार मलिक था, अभी भी है। अबाउट में अगर आप जाओगे तो वहाँ पे 25 मई 2017 की ज्वाइनिंग डेट है और जो मेरी पेमेंट आई थी पहली, वो पूरे दो साल के बाद आई थी। आप देख सकते हो पहली पेमेंट है मेरी सात हज़ार सेवन वन सिक्स नाइन तेईस मई 2019 को, यानी कि करीब करीब दो दिन की कमी है, पूरे दो साल के बाद पहली पेमेंट आई थी। जब मेरे को इतनी नॉलेज थी, इतना अच्छा मैं, मेरे को ज्ञान था, मैंने अपने YouTube चैनल को मोनेटाइज कराया, ठीक है, उस टाइम मेरे को दो साल लग गए थे। और उस टाइम पता है क्या करता था मैं, मैं ज़्यादा YouTube पे ध्यान नहीं देता था, मेरे को इतना शौक भी नहीं था, बट मैं जो मर्जी आई वीडियोस को रिकॉर्ड किया और उसको पब्लिश कर दिया। पता है इस पेमेंट को मैंने क्या किया? ये पेमेंट मैंने अपने पास नहीं रखी, ना मैंने अपनी मम्मी को दी, ना पापा को दी, अपने भाई को दी, ना वाइफ को दी, ना बच्चों को दी, किसी को नहीं दी मैंने। ये पता है कहाँ दी मैंने? ये ज़रूरतमंद जो इंसान है उनको मैंने आ, किसी को गिफ्ट दिया है, किसी को खाना खिलाया है, किसी को जूस पिलाया है, किसी को समोसे बांटे हैं, किसी को कुछ और गिफ्ट दे दिया। ये सारे के सारे जो पैसे हैं ना, वो पहली पेमेंट मैंने गरीब लोगों को कह सकते हैं, गरीब लोगों को तो नहीं पर ज़रूरतमंद लोग जो जो है उनको मैंने दिया था। उस पेमेंट को मैं चाहता तो अपनी मम्मी को भी दे सकता था, उस पेमेंट को मैं चाहता तो अपने पापा को दे सकता, अपने लिए कुछ सामान लेके आ सकता, मोबाइल लेके आ सकता था। उस टाइम सात हज़ार रुपये का मोबाइल काफ़ी अच्छा मोबाइल आता था, मैं कुछ भी कर सकता था, बट वो मैंने जरूर ज़रूरतमंद लोगों को दिया। क्योंकि दोस्तों मैंने ऊपर वाले से ये बोला था कि जब भी मेरी इस चैनल से पेमेंट आएगी तो सबसे पहले ये पेमेंट मैं ज़रूरतमंद लोगों को यानी कि गरीब लोगों में बांटूंगा और उनको दूंगा, और जो मेरी सेकंड पेमेंट आएगी उसको मैं अपनी मोम को दूंगा या फिर अपने पापा को दूंगा, दोनों में से किसी को दूंगा या दोनों को दूंगा, बात एक ही है, ठीक है। तो दोस्तों जब पहली पेमेंट आपकी आती है ना YouTube से, तो पता है कितना मन खुश होता है। मन करता है कि अब दोबारा से मेहनत करूंगा, मन करता है अब तीन बार मेहनत करूंगा, अब मन करता है मैं ऐसे काम करूंगा, ऐसा जुनून लाऊंगा कि मैं YouTube से चालीस चालीस पचास पचास हज़ार रुपये, एक एक लाख रुपए कमाऊंगा। यकीन दोस्तों मेरी जो पेमेंट है वो काफ़ी अच्छी आई है, ठीक है। और जब मैंने इस चैनल पे काम किया उस टाइम जब पेमेंट आई उस टाइम मुझे लगा कि अब और मेहनत करनी चाहिए। मैंने ठीक दो साल के बाद technical israr YouTube channel start किया और उस पर भी मेहनत करी। वो चैनल मेरा सात से आठ महीने में चैनल मोनेटाइज हो गया था और ये चैनल मेरे दो साल लगे, और दो साल जो है ना मेरी कमी से नहीं, वो एक्चुअल में YouTube की कमी से लगे थे। कैसे मैं आपको बता देता हूँ। पहले क्राइटेरिया जब था, जब ये चैनल स्टार्ट किया था कि दस हज़ार व्यूज़ पे चैनल मोनेटाइज हो जाएगा, और मेरा चैनल अंडर रिव्यू में चला गया। और जब मेरा चैनल अंडर रिव्यू में गया उसके बाद YouTube की पॉलिसी में चेंज हो गया। चेंज क्या हुआ कि चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम चाहिए और एक हज़ार सब्सक्राइबर चाहिए, और मेरे चैनल पे चार हज़ार घंटे का वॉच टाइम एक हज़ार सब्सक्राइबर कंप्लीट भी हो गए थे। उसके बाद चैनल पता कितने दिनों में मोनेटाइज हुआ? कम से कम दो से तीन महीने में चैनल अंडर रिव्यू में रहता था उस टाइम, और मेरा चैनल भी दो से तीन महीने अंडर रिव्यू में रहा था, ठीक है। उसके बाद मेरा चैनल मोनेटाइज हुआ। तो कहने का मतलब है दोस्तों, YouTube पे पेशेंस मांगता है, YouTube पे मांगता है कि आपको संयम के साथ काम करना है, YouTube मांगता है कि आपको रेगुलर काम करना है, YouTube आपको मांगता है कि आप अपने के अंदर जो क्रिएटिविटी है उसको आप पब्लिश करिए, उसको लोगों तक पहुंचाइए। यहाँ पे अगर किसी भी यूट्यूबर की First Payment आ गई तो इसका मतलब है कि उसे ये पता चल गया, उसे ये विश्वास हो गया कि अब मैं YouTube से आराम से पैसा कमा सकता हूँ। अब उसको ये पता चल चुका है कि अगर मैं अपने YouTube चैनल पे कोई भी वीडियोस पब्लिश करूँगा तो उसकी अर्निंग ही होगी। इसीलिए जब पेमेंट आपकी हो जाती है, आपकी जो वीडियोस है वो जल्दी जल्दी आने लगती है और आप जो है ना बहुत ज़्यादा खुश हो जाते हैं। हालांकि पहले पेमेंट लेने में काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। कैसे? जब चैनल मोनेटाइज हो जाता है तो आपकी कुछ अर्निंग कटती है, उसके बाद फिर आपके चैनल पे जो है आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना पड़ता है, उसके बाद आपके घर पे गूगल एडसेंस पिन आता है वो आपको वेरीफाइड करना पड़ता है, और उसके बाद बैंक ऐड करना पड़ता है। बैंक ऐड करने में भी बंदा ये सोचता है कि मैं घर वाले पास का बैंक ऐड करूँ, प्राइवेट करूँ या गवर्नमेंट करूँ, वो सोचता है। उसके बाद आपको बता दूं कि आजकल तो टैक्स फॉर्म भी भरना पड़ता है, ये सारी चीज़ करनी पड़ती है। उसके बाद ही आपके YouTube, उसके बाद आपके गूगल एडसेंस में सौ डॉलर होना चाहिए। अगर आपके एडसेंस में सौ डॉलर हो जाते हैं तब आपका पेमेंट ईजिली आपके बैंक अकाउंट में ट्वेंटी हर महीने की 21 डेट को रिलीज़ कर दिया जाता है। अगर आपका बैंक अच्छा होता है तो आपकी पेमेंट जल्दी आ जाती है, अगर आपका बैंक गवर्नमेंट बैंक है तो उसमें थोड़ा सा प्रोसेस स्लो होता है। इसीलिए आजकल जितने भी बड़े-बड़े क्रिएटर्स हैं या नए यूट्यूबर हैं वो प्राइवेट बैंक में, अ, अपना अकाउंट खुलवाते हैं, जैसे कि आईसीआईसीआई बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया, येस बैंक हो गया, एचडीएफसी बैंक हो गया। ये जो बैंक है प्राइवेट होती है और इनकी जो सर्विस है वो काफ़ी अच्छी होती है कंपेयर टू गवर्नमेंट बैंक, ठीक है। तो मैं आपको यही बोलना चाहता हूं कि अगर आपके भी अभी तक पेमेंट नहीं आई है, आप सिर्फ काम करिए, मेहनत करिए, अच्छा नहीं सुनिए। बट दोस्तों जो बात अब आपको बोलने वाला हूं वो आपको अपने माइंड में बैठा लेना है, अपने मन तन धन में सभी में बैठा लेना है, और आपको अपने दिल से कहना है, अपने मन से कहना है और कसम खा लेनी है कि जब तक मेरी पेमेंट नहीं आएगी, जब तक मैं YouTube की First Payment को अपने बैंक अकाउंट में नहीं लूंगा, तब तक मैं हार नहीं मानूंगा, तब तक मैं अपने चैनल पे वीडियोस अपलोड करते जाऊंगा, चाहे मेरे YouTube चैनल पे व्यूज आ रहा है या नहीं आ रहा है। ये बात आपको अपने कान में गांठ बांध लेनी है। इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाला हूं कि जब पेमेंट पहले आती है बहुत ज़्यादा खुशी होती है, आपकी वो पेमेंट आप किसी को भी दे सकते हैं। दोस्तों लास्ट में कंक्लूजन यही निकलता है कि पहली पेमेंट के लिए आपको थोड़ा सा संयम और वेट और मेहनत लगती है, उसके बाद आपको कुछ भी नहीं करना पड़ता, सिर्फ वीडियोस अपलोड करो और अर्निंग पे अर्निंग कमाओ। उम्मीद करता हूं इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला होगा। मिलता हूं दोस्तों आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय, जय हिंद।